Hello friends, how are you. Medical introduction channel में आपका स्वागत है। अभी आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दें। फ्रेंड, आप वीडियो को स्किप करके ना देखें, वरना मेडिसिन के बारे में आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। इसलिए वीडियो को पूरा देखें और सब बातें समझें। तो आज हम बात करने जा रहे हैं atarax 25 M G tablet के बारे में, जो कि बहुत ही अच्छी टैबलेट है। हाइड्रोक्सी, इस कंपोजिशन की बात करें hydroxyzine hydrochloride 25 M G है। यह टेबलेट चार प्रकार से उपलब्ध है। टेन एम जी में उपलब्ध है, ट्वेंटी फाइव एम जी में उपलब्ध है, फिफ्टी एम जी में और हंड्रेड एम जी में उपलब्ध हैं। इस जो ये कंपोजिशन है हाइड्रोक्सीजाइन, इसकी सिरप भी आती है छोटे बच्चों के अंदर। इसके उपयोग की बात करें तो डर्मेटाइटिस में इसका बहुत ही अच्छा उपयोग किया जाता है। दांत खाज खुजली में बहुत ही अच्छा उपयोग है इसका। रिएक्शन में भी बहुत सी बार दवाइयों के साइड रिएक्ट, दवाई एक दूसरी दवाई ले लेते हैं अपन, जिससे दवाइयों का रिएक्शन हो जाता है, तो उसमें भी बहुत अच्छा रिजल्ट है, जो जिससे कि शरीर पर दाने उभर जाते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। और जब अपने शरीर पर जांच करते हैं जैसे एम आर आई, तो उसके अंदर भी इसको सेडेटिव के रूप में दिया जाता है पेशेंट को कि ज़्यादा हिले डुले नहीं। ये एक सेडेटिव बहुत अच्छा ड्रग है और चिंता विकार में भी इसका बहुत अच्छा उपयोग है। और भी इसका बहुत अच्छे उपयोग है। नोजिया वोमिटिंग में, यात्रा के दौरान चक्कर, उल्टी में बहुत अच्छा रिजल्ट है। और बहुत सी बार जो पेड़ों में मधुमक्खियाँ लगी होती हैं, वो क्या है कि बहुत सी बार काट जाती हैं, तो उससे क्या है कि वो मधुमक्खी काटने से अपने शरीर पर लाल लाल दाने हो जाते हैं, एक अत्यधिक खुजली चलती है, तो उस कंडीशन में भी डॉक्टर यह मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं। ये एलर्जी विकार की बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। ये एक बहुत ही अच्छा एंटीहिस्टामाइनिक ड्रग है जो फर्स्ट जनरेशन का है। इसकी दवा के डोज की बात करें तो कोई भी दवा डॉक्टर के प्रिस्क्राइब के बिना ना लें, और डोज हैं जो व्यक्ति की उम्र, शरीर के वजन के आधार पर प्रिस्क्राइब की जाती हैं। वैसे ज़्यादातर देखा जाए तो 25 मिलीग्राम दिन में दो बार खाने के बाद लेने की सलाह दी जाती है। और ज़्यादा मतलब हैवी वर्क नहीं करें इसको लेकर। और बहुत सी बार क्या है कि सेडेटिव के रूप में तो डॉक्टर इसे 50 से 100 मिलीग्राम तक की डोज में दे देते हैं ताकि पेशेंट को सेडेटिव रहे। और इसका साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो नींद आना, एब्डोमिनल पेन, जी घबराना, उल्टी, पेट विकार संबंधित हो जाते हैं और नींद अधिक आती है। तो वीडियो को अच्छी समझ में आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें। Thank you friends.